नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हाजिर हूं एक नई वीडियो के साथ। आज हम लोग जानने वाले हैं जामुन खाने के फायदे। तो मेरी इस वीडियो में कुछ लोगों का कमेंट ये भी आएगा कि भाई अभी कौन सा जामुन खाने का टाइम है, अभी कौन सा जामुन का सीजन आया है और आप ये वीडियो बना रहे हैं। तो मेरा पर्पस यही नहीं है कि अभी सीजन आया नहीं आया, बस मैं ये बता रहा हूँ कि आपको जामुन खाने के क्या क्या इसके फायदे होते हैं और क्या क्या इसके नुकसान होने वाले हैं। ठीक है, हमें किस तरह जामुन खाना चाहिए और किस तरीके से जामुन नहीं खाना चाहिए, क्या क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या क्या नुकसान है, सभी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में क्लियर होने वाली है। आ, तो क्योंकि जामुन का अभी सीजन लोग एक साल से वेट करते हैं कि हमारा सीजन जामुन आएगा तो जामुन हम लोग खाने, तो जामुन हम खाएंगे। तो जैसे कि पता है कि जामुन का सीजन हमारा जुलाई अगस्त में जामुन आने लग जाते हैं बारिश के मौसम में, और सभी लोग जामुन खाना बहुत ही पसंद करते हैं। तो आज मैं आपको पूरी जानकारी इसकी देने वाला हूं कि जामुन अगर आप खाते हैं तो इसके आपको क्या-क्या फ़ायदे मिलने वाले हैं और इसके क्या-क्या नुकसान होने वाले हैं। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपको एक-एक जानकारी प्रॉपर तरीके से, प्रॉपर ढंग से आपको समझ आ सके। ठीक है, तो ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं हमारी आ, आज की वीडियो। तो जानते हैं कि सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि जामुन खाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। ठीक है, उसके बाद हम लोग इसके नुकसान की बात करेंगे। तो पहला हम लोग फायदा जान लेते हैं कि ये आपके जो हृदय रोग को है काफी हेल्थी बनाए रखता है। ठीक है, तो जान लेते हैं दूसरा फायदा, ये आपकी हड्डियों को मजबूत बनाने में भी काफी मदद करता है, ये कैंसर से आपको बचाता है। नंबर चार पे हम लोग बात कर लेते हैं कि ये जो डायबिटीज मैनेजमेंट रहता है ना, डायबिटीज के जो पेशेंट है उसको भी काफी कंट्रोल में रखता है। और ये जो आंत के लिए बहुत ही अच्छा है, आपने सुना होगा कि हम लोग पढ़ते भी थे पहले बड़ी आंत छोटी आंत, तो उसके लिए भी काफी ये फायदेमंद है, आपके आंत को काफी स्वस्थ रखता है, अच्छा बनाता है। ठीक है, और जिन लोगों को हम लोग बात कर लेते हैं, बात कर लेते हैं हम लोग नंबर छः की, तो त्वचा जो हमारे स्किन वगैरह की त्वचा को भी काफी ये इसमें रक्षा करता है, इसको स्वस्थ रखने में काफी हेल्दी बनाए रखता है। ठीक है, और नंबर पे हम लोग बात कर लेते हैं, ये आपके दिमाग को भी काफी ज्यादा तेज करता है, तेज बनाने में ये आपका काफी सहायक है। नंबर आठ की हम लोग बात कर लेते हैं, और ये जो कि प्रेगनेंसी में भी काफी आपको ज्यादा सपोर्ट करता है, काफी इसका जो मैनेजमेंट काफी सुधार लाता है। तो प्रेगनेंसी में भी आप अगर इसका सेवन करते हैं तो ये काफी आपके लिए हेल्पफुल है। ठीक है, काफी हेल्पफुल है और इससे आपको काफी ज्यादा फायदा पहुंचने वाला है। तो अभी आपने जाने इसके जामुन खाने के क्या-क्या फायदे हैं, तो अभी हम लोग जान लेते हैं कि जामुन खाने खा जामुन खाने के क्या-क्या नुकसान हैं और किस तरीके से अगर हम लोग जामुन का सेवन करते हैं तो ये हमारे शरीर को काफी हानिकारक करता है, काफी हानिदायक हो सकता है हमारे लिए। तो पहला हम लोग नुकसान इसका जान लेते कि आपको किस प्रकार से जामुन को नहीं खाना चाहिए। तो पहला क्या है कि जामुन जब भी आप जामुन खाते हैं ना, जामुन खाने के बाद एकदम से आपको पानी नहीं पीना चाहिए, ठीक है। तो नंबर एक पे हम लोग आपको मैंने बताया कि जामुन खाने के तुरंत बाद आपको पानी नहीं पीना चाहिए। दूसरा हम लोग बात कर लेते हैं कि जामुन खाने के बाद या पहले हम लेते हैं कि जामुन जो हम लोग दूध का सेवन करते हैं तो जामुन क्या है कि आपको दूध पीने से पहले या दूध पीने के बाद आपको एकदम से जामुन का सेवन नहीं करना चाहिए, एकदम से आपको जामुन नहीं खाना चाहिए। नंबर तीन की हम लोग बात कर लेते हैं, जामुन खाने से पहले या बाद में अचार का भी सेवन हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि अचार से बनी चीज़ें खाने से भी सेहत को काफ़ी नुकसान होता है। और लास्ट हम लोग बात कर लेते हैं, जामुन खाने के बाद हल्दी से बनी चीज़ों का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। हल्दी से बनी चीज़ें भी काफ़ी नुकसानदायक होती हैं। तो आई होप कि मेरे द्वारा ये दी गई जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी और फ़ायदेमंद होगी। तो इसी तरह Health tips के लिए आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं और मैं ऐसी बहुत सारी मैंने हेल्थ की वीडियो, Health tips की वीडियो अपने चैनल पे डाली हुई है, किस चीज़ों के क्या क्या फ़ायदे हैं, तो वो आपको इजीली मेरे चैनल पे मिल जाने वाली है। तो आप उसे भी जाकर देख सकते हैं कि आई होप कि ये वो भी सारी वीडियोस आप लोग को बहुत ही पसंद आने वाली है। तो जिन भाइयों से रिक्वेस्ट है मेरी, जो मेरे भाई आ, मेरे चैनल पे न्यू हैं, तो वो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके। और इसके अलावा भी मैं <clears throat> जो मेरे भाई <clears throat> नेचुरल तरीके से fitness चाहते हैं ना, नेचुरल तरीके से अपनी हेल्थ बनाना चाहते हैं, आप खुद को फिट रखना चाहते हैं, तो वो मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं। मैं काफ़ी, जो लोग जिम वगैरह नहीं जा सकते तो मैं उनके लिए सिर्फ होम वर्कआउट की वीडियो अपने चैनल पे डालता रहता हूँ। तो आप घर पे भी बिना किसी इक्विपमेंट के घर पे आप कैसे एक्सरसाइज कर सकते हैं, कैसे फिट रह सकते हैं, तो ये सारी जानकारी आपको मेरे चैनल पे मिलने वाली है और सारी एक्सरसाइज आपको मेरे चैनल पे मिलने वाली है। आप कैसे वेट लॉस कर सकते हैं, तो बहुत सारी video fat loss, fat loss की है, वेट लॉस की है, बाइसेप है, ट्राइसेप है, शोल्डर है, मतलब प्रॉपर आपकी फुल डे फुल बॉडी की वर्कआउट आपको मेरे चैनल पे मिलने वाली है और बिल्कुल आसान तरीके से मिलने वाली है। और मैं बिल्कुल नेचुरल तरीके से आपको फिट रहना यहाँ पे बताता हूँ। तो आई होप कि मेरे सभी वीडियो को बहुत पसंद करने वाले हैं। तो इसी तरह इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए देखते रहिए fitness goal dishant चैनल और लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए, मैं बार बार बोल रहा हूँ। तो हम लोग मिलते हैं इसी तरह इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए, Health tips के लिए नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।